तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आप सभी का स्वागत है कि न्यू एपिसोड के अंदर। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे जो है comment कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे जो है हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप लोग मेरे लिए 40 comment कर देते हो तो मैं आपके लिए अगली वीडियो जल्दी बना के लाऊंगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हम ऐश को देखते हैं जो यहाँ पे अपने डैड की कबर के आगे खड़ा होता है और ये बोल रहा होता है कि आपको यहाँ पे गए हुए पूरे तीन महीने हो चुके हैं डैड। वैसे तो यहाँ पे एक महाराज बनने के लिए मेरी उम्र बहुत छोटी है और ये बर्डन उठाने के लिए मैं जो हूँ बहुत छोटा हूँ, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे पूरी कोशिश करूँगा और आपने यहाँ पे मेरा जो है बहुत सपोर्ट किया है, आपका जो है बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पे अपना बेस्ट। ये बोलने के बाद ऐश यहाँ पे जो है चला जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पे इनकी जो होती है मीटिंग होती है और सभी लोग कहते हैं कि ऐश के फादर बहुत अच्छे बंदे थे, इसलिए हम उनके लिए प्रेयर करेंगे और सभी बंदे उनके लिए प्रेयर करते हैं। जिसके बाद यहाँ पे जो लेविन होता है वो जो होता है आ जाता है और ये बोलता है कि यहाँ पे ऐश की फादर की जगह जो ऐश है वो लेगा। और यहाँ पे ऐश बोलता है कि हाँ मैं जो हूँ यहाँ पे एक नया लॉर्ड हूँ और मैं अपनी ड्यूटी को यहाँ पे जो है ठीक से निभाऊंगा, मैं आपसे ये जो है वादा करता हूँ। तभी यहाँ पे एक ओल्ड जो महाराज होते हैं ये बोलते हैं कि इसकी आंखों में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। जिसके बाद लोविन यहाँ पे मीटिंग को स्टार्ट करता है और लोविन बोलता है कि यहाँ पे जो लड़ाई है वो जो है यहाँ पे क्रूसल के बीच में और रिवन के बीच में है और हम लोग यहाँ पे जो क्रूसल है उसकी साइड में है और जो यहाँ पे रिवन है वो जो है छोटा भाई है और क्रूसल बड़ा भाई है और हम लोग बड़े भाई की साइड में हैं। जिसके बाद यहाँ पे जो लेविन होता है ये बोल रहा होता है कि यहाँ पे एक जो है किंगडम है जिस पे यहाँ पे जो छोटा भाई है उसने जो है कब्जा कर लिया, जिसका नाम प्रीविजन है। और यहाँ पे छोटे भाई के पास जो आर्मी है वो भी जो है बहुत ज़्यादा है और उसकी जो आर्मी है वो पावरफुल है। लेकिन छोटे भाई ने जिस कंट्री को यहाँ पे कब्जे में लिया है उसकी जो ट्रेडिंग है वो जो है बड़े भाई यानी हमारे महाराज के यहाँ चलती है और यहाँ पे इसकी वजह से हमें जो इकोनॉमिकल बेनिफिट है वो हो सकता है। अगर हम लोग को जीतना है तो यहाँ पे जो प्रिज्म किंगडम है उसके ऊपर जो है कब्जा करना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पास पड़ता है यहाँ पे हमला करने के लिए। अगर हम लोग इसके ऊपर जो है यहाँ पे कब्जा कर ले तो हम आराम से लड़ाई को जीत सकते हैं। इसके पास जो आर्मी है वो बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन फिर भी ये जो हमारी बात मानने से यहाँ पे जो है इनकार कर रहा है और जिसकी वजह से हमें इनके ऊपर यहाँ पे जो है हमला करना पड़ेगा, वो भी जो है बेवजह। तभी यहाँ पे जो ऐश होता है ये बोलता है कि आप लोग मुझे मौका देंगे कि मैं इनके पास यहाँ पे जो मैसेंजर है उसको जो है भेज सकूँ। जिसके बाद हम पास के सीन को देखते हैं जहाँ पे जो रे होता है ये बोल रहा होता है कि जो पेवस कंट्री है वो बहुत छोटी है, लेकिन फिर भी वो जो है बात मानने से इनकार कर रही है। इसका मतलब हम जो है किसी चीज़ को यहाँ पे जो है मिस कर रहे हैं। ऐश बोलता है आखिरकार तुम क्या कहना चाहते हो? तो यहाँ पे रे बोलता है कि ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ तो ये लोग छुपा रहे हैं। अगर हम उसका पता नहीं लगाए और हमने हमला कर दिया तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, जो कंडीशन है वो जो है बेकार भी हो सकती है। ऐश बोलता है कि आखिरकार जो खबर है वो हमें कैसे मिलेगी? तो यहाँ पे जो रे होता है ये बोलता है कि हमें एक जो मैसेंजर है उसको जो है हायर करना पड़ेगा। तो ऐश बोलता है मैसेंजर, तो यहाँ पे रे बोलता है कि हाँ मैसेंजर वो जो एक शेडो की तरह होते हैं जो यहाँ पे छुप के रहते हैं और यहाँ पे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में काफ़ी माहिर होते हैं। तो ऐश बोलता है आखिर हम उनसे कांटेक्ट कैसे करेंगे? तो रे बोलता है कि मैं ट्राई करूँगा। अब सीन प्रेजेंट का आता है, यहाँ पे ये बोलता है कि प्लीज़ आप लोग मुझे मौका दीजिए कि मैं यहाँ पे जो मैसेंजर है वो जो भेज पाऊँ। तो यहाँ पे लेविन बोलता है ठीक है तुम यहाँ पे मैसेंजर को भेज दो।
दो।
जिसके बाद ये लोग मीटिंग ख़त्म करके बाहर आ जाते हैं। तभी यहाँ पे कुछ बच्चे जो चार्लेट होती है उसको जो है आवाज़ देते हैं और यहाँ पे हम देखते कि ये वही बच्चे होते हैं जिनको चार्लेट छोड़ के आई होती है, वो भी जो है छोटे छोटे। यहाँ पे चार्लेट बोलती है कि ये तो काफ़ी बड़े हो गए हैं अब तो।
तो।
जिसके बाद चार्लेट बच्चों के पास जाती है और ये बोलती है कि तुम लोग ठीक तो हो ना? तो बच्चे बोलते कि हाँ हम जो है ठीक है। तभी यहाँ पे एक लेडी आती है और ये बोलती कि ऐश आप जो है बहुत टाइम से यहाँ पे आए नहीं थे। जिसके बाद ऐश कहता कि असल में मैंने ये ऑर्फनेज यहाँ पे जो है बनाया था और यहाँ पे एक लेडी को कहा था कि तुम जाओ और उन बच्चों को यहाँ पे लेके आओ और साथ ही यहाँ पे कोई और ऑर्फनेज बच्चा हो तो उसको भी लेके आओ और यहाँ पे उनको जो है एक जगह दो। वैसे भी ये बच्चे इतने बड़े हो गए कि ये जो है अपने घर को अब जो है छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे चार्लेट जो होती है बच्चों से पूछती कि आखिरकार तुम लोग अब क्या कर रहे हो? तो यहाँ पे एक बच्चा बोलता है कि मैंने जो आर्मी है उसका जो टेस्ट है वो भरा है। एक लड़की बोलती कि मुझे तो मेड बनना है और एक लड़का बोलता है कि मुझे तो फार्मर बनना है। तभी बच्चे यहाँ पे जो ऐश होते हैं उसको जो है thank you बोलते हैं। तो यहाँ पे ऐश बोलता है कि तुम लोग मुझे thank you मत बोलो, असल में जो चार्लेट है वही अपनी सैलरी का जो आधा हिस्सा है वो जो इस चर्च को डोनेट करती है। तो यहाँ सभी बच्चे जो चार्लेट होता है उसे जो है thank you बोलते हैं। यहाँ पे चार्लेट कहते हैं कि ऐश आपने काफ़ी अच्छा काम किया है। तो यहाँ पे जो ऐश होता है ये बोलता है कि मुझे पता था कि जो बच्चे हैं अगर उनको यहाँ पे एक अच्छा माहौल मिले तो उनके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी जो है खुल सकती है और मुझे लगता है कि यहाँ पे जो बच्चे हैं वो बहुत सारी नई चीज़ों को यहाँ पे जो है सीख भी रहे हैं। तभी यहाँ पे लीजा आ जाती है। ऐश बोलता है कि तुम कहाँ से आ गई? तो लीजा बोलती कि मैं आपके महल पे गई थी और मुझे पता लगा कि आप यहाँ पे हैं, इसलिए मैं आपसे मिलने के लिए यहाँ पे जो है आ गई थी। तो यहाँ पे लीजा देखती कि सभी बच्चे बहुत खुश हैं। लीजा बोलती कि ऐश आप जहाँ भी जाते हैं जो हैप्पीनेस है वो जो आपको फॉलो कर लेती है। तभी यहाँ पे एक बच्चा कीचड़ वाले हाथ लेके लीजा को छू देता है। तो ऐश बोलता है कि इसे माफ़ कर देना, मैं तुम्हें एक नई ड्रेस खरीद के दूंगा। लेकिन लीजा कहती कोई बात नहीं, मुझे भी जो है इसको ज्वाइन करना है। और ये जो थी गेम खेलने लग जाती है। नेक्स्ट सीन में यहाँ पे ये लोग बैठे होते हैं। तभी लीजा बोलती कि वैसे आप जो है कल क्या करने वाले हैं। तो यहाँ पे ऐश बोलते कि मैंने रे को कहा था कि वो जो यहाँ मैसेंजर ग्रुप है उससे जो है बात करे और कल मैं उन्हीं से जो है मिलने वाला हूँ। तो लीजा बोलती क्या मैं आपके साथ चल सकती हूँ? तो ऐश बोलता है बिल्कुल नहीं, क्योंकि कल वहाँ पे जो है खतरा हो सकता है। तो यहाँ पे ये बोलती कि नहीं मुझे जो है चलना ही है। और यहाँ पे लीजा जो होती है काफ़ी प्यारा चेहरा बना लेती है। बेचारा ऐश डर जाता है और कहता है कि मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ और जाके यहाँ पे जो रूम है वो अरेंज करता हूँ। लेकिन यहाँ पे लीजा कहती कि नहीं मैं यहाँ पे तुम्हारे रूम में जो है सोऊंगी। जिसके बाद यहाँ पे ये जो होती है इसको पकड़ लेती है, लेकिन ऐश शर्मा रहा होता है। तभी एकदम से यहाँ पे चार्लेट होती है वो भी जो होती है उठ जाती है और ये बोलते कि नहीं तुम मेरा मेरे बेड पे ज्वाइन करोगे। जिसके बाद ये चारों जो होते हैं एक ही बेड पे ज्वाइन कर लेते हैं। रे बोलते कि यहाँ पे हमारी जो मीटिंग है वो फिक्स हो चुकी है। जिसके बाद ये लोग मीटिंग करने के लिए जा रहे होते हैं। यहाँ पे सभी बच्चे इनका जो है शुक्रिया करते हैं और जिसके बाद ये लोग कहते हैं कि तुम लोग दोबारा ज़रूर आना। यहीं पे चार्लेट होती है वो काफ़ी आगे चल रही होती है और काफ़ी खुश होती है। तो यहाँ पे ऐश बोलता लगता है कि चार्लेट का मुंह आज जो है काफ़ी अच्छा है। रे बोलता है कि हाँ बिल्कुल सही। जिसके ऐश बोलता है कि वैसे तुमने जो मीटिंग है वो कहाँ फिक्स करी है। तो यहाँ पे रे बोलता है कि मैंने मीटिंग बार के अंदर फिक्स करी है। तो ऐश बोलता है कि आखिरकार तुम उसे ढूंढ कैसे पाए। तो रे बोलता है कि यहाँ पे एक जो बंदा था वो जो था मेरे टीम का पुराना बंदा था, मैंने उससे कांटेक्ट किया और उसने जाके यहाँ पे जो है उससे कांटेक्ट किया मैसेंजर से और यहाँ पे हमारी मीटिंग फिक्स हो गई। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि यहाँ पे जो उनका लीडर है वो जो एक यंग बंदा है, जो पुराना बंदा है वो अब लीडर नहीं है। तो यहाँ पे ऐश बोलता है कि तुमको डर लग रहा होगा कि वो बंदा सही है कि नहीं। तो यहाँ पे रे बोलता है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, असल में वो बंदा उन्हीं कामों को लेता है जिन कामों में उसका जो है इंटरेस्ट हो। तो यहाँ पे रे बोलता है इंटरेस्ट से मतलब पैसों से है क्या? तो यहाँ पे ये बोलते कि नहीं पैसों की बात नहीं है, अगर उसे तुम्हारा काम अच्छा लग गया तो वो जो है तुम्हारे काम को यहाँ पे जो है करने के लिए तैयार हो जाएगा, लेकिन अगर उसको जो कोई इश्यू हुआ तो वो जो है ये काम नहीं करेगा।
जिस
इसके बाद ये लोग होटल के अंदर आ जाते हैं और यहाँ पे जो रे होता है वो बोलता है कि हमारा जो टेबल है वो कहाँ पे है। तो बंदा इसको जो टेबल होता है वो दे देता है। जिसके बाद ये लोग बैठ जाते हैं। यहाँ पे ऐश अपनी स्किल का जो इस्तेमाल कर रहा होता है और ये यहाँ पे देख रहा होता है कि जो लीडर है वो आखिरकार है कहाँ पे, क्या पता वो हमारे ऊपर नज़र रख रहा हो इस भीड़ के अंदर बैठ के। तभी एकदम से यहाँ पे चैलेट बोलती कि एक लड़की तुम्हारा इंतजार कर रही है, तुम्हें यहाँ पे जो ऑर्डर है वो जो है दे देना चाहिए। तभी ऐश अपनी स्किल का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा ही चौंक जाता है। तभी लड़की बोलती क्या हुआ सर, यहाँ पे कोई मैटर है क्या? तो यहाँ पे ऐश बोलता है कि नहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। जिसके बाद ये बोलता है कि तुम मेरे लिए जूस ले आओ। यहाँ पे जो ऐश होता है ये बोलता है कि मैं अभी बाथरूम करके आता हूँ और ये यहाँ पे बाथरूम में आ जाता है और ये बोलता है कि उस लड़की की स्किल बहुत ज़्यादा थी, उस लड़की की स्किल यहाँ पे जो है 92 थी। तभी वो लड़की पीछे आ जाती है और ये बोलती है कि तुम्हें क्या पता चला कि मैं यहाँ पे जो हूँ बॉस हूँ। तभी यहाँ पे जो रे होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई यहाँ पे जो इनके ऊपर चक्कू लगाने की। तो यहाँ पे ये लड़की लड़कों की आवाज़ बोलती है कि मुझे लगा कि ये एक बिगड़ैल बच्चा है, लेकिन यहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा होशियार है क्योंकि इसने अपने जो सर्वेंट है उसको जो है बुलाया है। अब मुझे इसके जो मैजिक है उसके बारे में जानना है। तभी यहाँ पे लीज़ा आ जाती है और ये बोलती है लगता है कि कुछ गलतफहमी हो गई है।
यहाँ पे
लीज़ा इस लड़की को डांटने लग जाती है और ये बोलती है कि तुमने यहाँ पे ऐश के ऊपर चक्कू लगाया है जिसकी वजह से तुम्हें यहाँ पे जिसका काम है वो जो है मानना ही पड़ेगा, समझी ना बॉस। यहाँ पे ये सुन के जो ऐश होता है वो काफ़ी शौक में आ जाता है। तभी यहाँ पे ये लेडी बोलती है कि पता नहीं यहाँ पे जो बंदे हैं उनको मेरी आइडेंटिटी के बारे में कैसे पता लग जा रहा है, मुझे यहाँ पे इस बच्चे को जो है मारना ही पड़ेगा। तभी यहाँ पे लीज़ा कहती है लगता है कि तुमने मेरे पास कोई और चॉइस नहीं छोड़ी, अगर तुम यहाँ पे जो इनको हाथ भी लगाओगी तो मैं जो है तुमको मार डालूंगी। तो यहाँ पे ये बोलती कि मैं काम को नहीं लेने वाली। तो लीज़ा बोलती ठीक है अब मुझे तुमको मारना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे लड़की बोलती लगता है कि तुम मुझे डरा रही हो, ठीक है मैं यहाँ पे तुम्हारे काम को लेने के लिए जो हूँ तैयार हूँ, लेकिन उससे पहले तुम्हें बताना पड़ेगा कि आखिरकार तुम्हें पता कैसे लगा कि यहाँ पे मैं ही जो हूँ बॉस हूँ। तो यहाँ पे ऐश बोलता है कि असल में मेरे पास अप्रेजल स्किल है जो यहाँ पे दूसरे की स्किल को देख सकती है। तो यहाँ पे लड़की बोलती कि मैं नहीं मानती। तो ऐश बोलता है ठीक है मेलकस। अब मेलकस इस लड़के का असली नाम होता है और यहाँ पे ये बोलता है ठीक है मैं समझ गया, मैं यहाँ पे तुम्हारी जो ड्यूटी है उसको लेने के लिए तैयार हूँ। जिसके बाद यहाँ पे ऐश बोलता है लेकिन मैंने तुमको मेरा काम तो एक्सप्लेन किया ही नहीं, आखिरकार तुम यहाँ पे मेरा काम कैसे ले सकते हो। तो मेलकस बोलता है कि असल में मैं यहाँ पे जो आसपास वाले बंदे हैं उन्हीं को देख के जो फैसला है वो करता हूँ कि मुझे ये जॉब लेनी है कि नहीं लेनी, और तुम्हारे बंदे तो काफ़ी पावरफुल है। जिसके बाद ही चली जाती है। तो यहाँ पे जो रे होता है ये बोलते हैं कि हमें लीज़ा को थैंक यू बोलना चाहिए क्योंकि इसकी वजह से हमें जो यहाँ पे पता लगा कि ये जो है बॉस है। ऐश बोलता है कि आखिरकार आपको कैसे पता लगा कि ये जो है बॉस है। जिसके बाद लीज़ा बोलती कि मैं आप पे जो है नज़र रख रही थी और जैसी ये लड़की आई आप जो है शौक में आ गए, मैं समझ गई कि यही जो है बॉस है। जिसके बाद मैंने आपका पीछा करने का सोचा, जिसके बाद मैं यहाँ पहुँच गई, देखा मेरा पीछा करना कितना काम आया। ऐश इसको थैंक यू बोलता है। जिसके बाद यहाँ पे मलकस बोलता है अच्छा तुम्हें पता लगाना कि आखिरकार जो यहाँ पे पेनियन किंगडम है वो जो हार क्यों नहीं मान रहा। ठीक है मैं इसको पता लगाऊंगा, लेकिन मैं यहाँ पे एक गोल्ड कॉइन लूँगा और तीन सिल्वर कॉइन। तो ऐश बोलता है ठीक है मैं आपको दूंगा, लेकिन आप कितना टाइम लोगे? तो ये बोलते हैं कि मैं सिर्फ पाँच दिन लूँगा और यहाँ पे पता लगा दूंगा। अब दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलूँगा आपको जो है अगली वीडियो के अंदर, जब तक के लिए बाय बाय।